साथियों, अच्छी जिंदगी जीने के लिए आपके घर में, आपके पर्यावरण में, आपके आसपास पॉजिटिव एनर्जी का होना बहुत ज़रूरी है। ज़िंदगी वो नहीं होती जो आपको मिली है, बल्कि ज़िंदगी वो होती है जो आपने बनाई है। बहुत सारी गलतियां हमसे लाइफ में होती रहती हैं और उनसे हम सीखते रहते हैं, लेकिन अगर आपको एक अच्छा गुरु मिल जाए, अच्छा गाइड मिल जाए, तो हो सकता है आपको वो सारी गलतियां ना करनी पड़े सीखने के लिए जो आमतौर पे लोग कर देते हैं। एक वास्तुशास्त्री आपकी आंखें खोलता है, आपको सही गाइड करता है और आपको बचाता है उस बुरी ऊर्जा से जो आपके लिए आगे चल के घातक बन सकती है। आज इस वीडियो में यही बात करेंगे। संभवतया इस वीडियो में वो सब कुछ ज्ञान आपके लिए भरा हुआ है जिसको आप हमेशा ढूंढते रहते हैं टॉर्च लेकर। कहाँ है ये सब चीज़ें, इसी में मिलेगा, इसी वीडियो में। देखते रहिए आखिर तक।
अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त सेलिब्रिटी वास्तु कंसल्टेंट, वास्तुशास्त्र के एनसाइक्लोपीडिया डॉक्टर आनंद भारद्वाज।
नमस्कार साथियों, मैं हूं डॉक्टर आनंद भारद्वाज और आज आपसे शेयर करने वाला हूं बहुत सारी बातें। आज बल्क में, आज थोक में बात करूंगा आपसे उन सब चीज़ों के बारे में क्या नहीं होना चाहिए साउथ वेस्ट में और क्या नहीं होना चाहिए नॉर्थ ईस्ट में, उत्तर पूर्व में, ईशान में होना चाहिए। जी हाँ, आज मैं टॉपिक लाया हूँ बहुत सारे और हो सकता है इस वीडियो में आपको वो सब कुछ मिल जाए जिसको आप बहुत दिनों से ढूंढ रहे हैं, मेरे से रिक्वेस्ट करते रहते हैं, सर एक वीडियो में हमें बता दो कि नॉर्थ ईस्ट में क्या रखें क्या ना रखें और साउथ वेस्ट में क्या रखें और क्या ना रखें। सवाल होते हैं आपके बहुत सारे, एक वीडियो में जवाब देना थोड़ा सा मुश्किल पड़ता है, लेकिन आज की वीडियो मैंने पुरो रखी है माला की तरह आपके लिए। आइए चलते हैं, वास्तु किस दिशा में क्या हो और क्या ना हो। आज हम बात करेंगे सबसे पहले बेडरूम। जो बेडरूम होता है, खास तरीके से मास्टर बेडरूम की बात करेंगे यहाँ पर हम। वैसे तो बेडरूम कहीं भी बनाओ, पूरा घर आपका, पूरा प्लॉट आपका, पूरी जगह आपकी, बच्चों के लिए, मेहमान के लिए बनाते रहिए, लेकिन आपका जो मास्टर बेडरूम है उसके लिए सबसे अच्छी जगह देखिए, जो रेड कलर के जो टिक है, जहां रेड कलर के जहां पे क्रॉस बनाया हुआ है, वहां पर कभी भी मास्टर बेडरूम नहीं होना चाहिए। सबसे अच्छी दिशा वेस्ट, पश्चिम, साउथ वेस्ट, नैऋत्य कोण और उसके बाद जो है साउथ आता है। ये जो रेड टिक दिखाई दे रहा है आपको, ये सब के सब मास्टर बेडरूम के लिए। अगर आपका प्लॉट घुमा हुआ है तो निश्चित रूप से आपका साउथ वेस्ट, दक्षिण पश्चिम, नैऋत्य कोण आपका यहाँ आएगा और ईशान कोण आएगा। ईशान कोण में पति पत्नी का बेडरूम नहीं होना चाहिए, उसको कहते हैं हम देवस्थान।
आगे चलते हैं, इसके बाद लेते हैं हम कैश बॉक्स। पैसे की अलमारी कहाँ पे रखें, गुल्लक कहाँ पे रखें, मनी कहाँ पे रखें, कुबेर का स्थान कहाँ पर होना चाहिए, बहुत ज़रूरी वास्तु में। कैश बॉक्स के लिए सबसे ज़्यादा जो गलत जगह होती है, जो नेगेटिव जगह होती है, वो होती है हमारी ईशान कोण, नॉर्थ ईस्ट में कभी भी कैश बॉक्स नहीं रखना चाहिए। सबसे अच्छी जगह साउथ और वेस्ट, दक्षिण पश्चिम में रखें। अलमारी को, अपने पैसे की अलमारी को जो खुलती हो उत्तर दिशा में, क्योंकि उत्तर दिशा होती है कुबेर का स्थान। इसी तरह से अगर दिशा आपकी घूम गई है आपके घर की, तो जो कैश बॉक्स है आपका, जो मनी का जो अलमारी है, वो कभी भी नॉर्थ ईस्ट में ईशान कोण में नहीं होनी चाहिए। सबसे अच्छी जगह है उसके लिए दक्षिण और पश्चिम, दक्षिण से लेकर पश्चिम तक। और हाँ, दक्षिण पश्चिम के बीच में जो जगह हमारे पास में है वो सबसे अच्छी हमारी मिडल में होती है, जहाँ पर मैंने अभी ब्लू टिक लगाया है। सबसे अच्छी जगह मनी के लिए कहते हैं कि money makes the mere go, sir पैसा नहीं ठहरता। यहाँ रखकर देखिए एक बार, आप कहेंगे भारद्वाज जी वास्तु में तो बहुत जान है, बहुत दम है। आगे चलते हैं, इसके बाद हम नेक्स्ट टॉपिक लेते हैं स्टोर। बच्चों का कमरे के साथ स्टोर होता है, अलमारियां होती हैं, पेटियां होती हैं। बहुत बार हमारे पास CFC box में सामान रख देते हैं भर के, चाहे बड़ों का हो या छोटों का हो। कोई भी स्टोर सबसे अच्छी जगह जो येलो कलर से जो आप इससे देख रहे हैं, नीले हरे रंग से जो देख रहे हैं, हरे रंग से लिखा हुआ, जहाँ जहाँ पे जितनी इसकी डेंसिटी, जहाँ पर मैंने इसको घना कर दिया, वो जगह स्टोर के लिए सबसे अच्छी नैऋत्य कोण में बनती है, साउथ वेस्ट में बनती है। लेकिन कोई भी आपकी जो स्टोर है, यानी जहाँ पे भारी सामान रखेंगे, स्टोर करेंगे, नॉर्थ ईस्ट में बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। डॉट का मतलब है चल जाएगी, डॉट का मतलब चल जाएगी। इसके बाद आते हैं अगर दिशा आपकी घूमी हुई हो, घूमी दिशा में स्टोर कभी भी ईशान कोण में जैसे यहाँ नहीं होना चाहिए, वैसे इसकी घूमी दिशा के अंदर स्टोर यहाँ पर जो है इसका ईशान कोण आ जाएगा। और इसकी जो अलमारियाँ होती हैं, जितनी भी हमारा स्टोरेज होता है, वो सबका सब साउथ वेस्ट में, जो ग्रीन कलर के टिक जहाँ पर मैंने घने कर दिए, इसका अर्थ ये है कि यहाँ पर ये अलमारियाँ बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल फील करती हैं। वास्तव में हम नेगेटिव एनर्जी को रोकते हैं, पॉजिटिव एनर्जी को घर के अंदर आने देते हैं, और जो हमारा स्टोर होता है, अलमारियाँ होती हैं, वो किसी भी एनर्जी को ब्लॉक कर देती हैं, इसलिए कभी ना रखें ईशान कोण में। इसके बाद आगे चलते हैं, नेक्स्ट हमारे पास ये हमारी अलमारियाँ जिसमें कपड़े रखते हैं, बहुत बार पैसे होते हैं, देख रहे हैं पर्स भी रखा हुआ है, और भी सामान है, ज्वेलरी इसमें हो सकती है, बहुत कुछ सामान हो सकता है। कोई भी अलमारी क्योंकि भारी होती है, एनर्जी को ब्लॉक करती है, रोकती है, वो उसको हमेशा होना चाहिए पूरे के पूरे एंटायर पश्चिम दिशा में होना चाहिए, एंटायर दक्षिण में हो सकती है लगभग, और सेंटर में जो है जो साउथ वेस्ट दक्षिण पश्चिम का नैऋत्य कोण में सबसे अच्छी अलमारियाँ रहती हैं, चाहे उसमें कैश रखो, वैल्यूएबल प्रॉपर्टी के पेपर है, गोल्ड है आपके पास, कुछ भी रख सकते हैं। इसके बाद अलमारियाँ, अगर आपका प्लॉट घूम गया है, घूमे प्लॉट में अलमारियाँ आपकी जो है दक्षिण पश्चिम के अंदर कंफर्टेबल, जैसे यहाँ बिल्कुल उसी तरह से यहाँ पर कोई बड़ा मुश्किल काम नहीं है। मुझे लगता है अगर आप मेरे वीडियो लगातार देखते रहते हैं तो आपके लिए सब कुछ बहुत आसान होता जा रहा है और आप उस पोजीशन में आते जा रहे हैं कि आप लोगों को गाइड भी कर दें। इसके बाद नॉर्थ ईस्ट में अलमारी बिल्कुल नहीं होनी चाहिए।
आगे चलते हैं, ये भी अलमारियाँ स्टोरेज के लिए, जैसे पहले बताया था बिल्कुल उसी की ट्रू कॉपी। साउथ वेस्ट में अलमारियाँ बहुत कंफर्टेबल, नॉर्थ ईस्ट में कभी भी अलमारी कोई मत रखना, बरकत नहीं होगी, नुकसान उसके अंदर हो जाएगा, हो सकता है उसमें जो रखा हुआ आपको उसका कोई लाभ भी ना मिले। सेम चीज़ आती है आपके घूमे प्लॉट में, नॉर्थ ईस्ट में ईशान कोण के अंदर कोई भी भारी वजन, कोई भी चीज़ ब्लॉक करने वाली नहीं होनी चाहिए। और साउथ वेस्ट दक्षिण पश्चिम बहुत अच्छा होता है इसके लिए। आगे चलते हैं हम साथियों, चित्रों का सहारा लेता हूं मैं, पूरी इमेज का सहारा लेता हूं, आपको समझाने की कोशिश पूरी पूरी करता हूं। मेरी इंटेंशन है कि आप समझें, आप सीखें, सिर्फ फॉर्मेलिटी पूरी नहीं करनी कि हाँ हमने वीडियो देख लिया, उसका देख लिया, उसका देख लिया, 10 जगह भटक के तो मेरे पास पहुंचते हैं, उसके बाद आप हमेशा के लिए मेरे हो जाते हैं, यही तो खास बात है। आगे चलते हैं हम। रिकॉर्ड रूम, रिकॉर्ड रूम होते हैं आमतौर पे ऑफिस में होते हैं, बहुत बार इंडस्ट्री में होते हैं, फैक्ट्री में होते हैं, कॉर्पोरेट ऑफिस में भी होते हैं। कोई भी रिकॉर्ड आपका जो है नॉर्थ ईस्ट ईशान कोण में नहीं होना चाहिए। देखिए सब बातें आपस में लिंक होती जा रही हैं, अलमारियां हैं, स्टोरेज हैं, बिल्कुल ट्रू कॉपी बनती जा रही हैं। साउथ वेस्ट में सबसे अच्छा फील करती हैं वो, और उसके बाद जो है जो रिकॉर्ड रूम आपका साउथ वेस्ट में कंफर्टेबल, नॉर्थ ईस्ट में बिल्कुल भी कंफर्टेबल नहीं। और बहुत बार हमने जो है नॉर्थ ईस्ट में रखे हुए, जहाँ पर रिकॉर्ड रूम किसी इंडस्ट्री में नॉर्थ ईस्ट में रखते हैं, उनको भारी लॉस का सामना करते हुए देखा है, क्योंकि एनर्जी को कर देता है वो ब्लॉक। आगे चलते हैं नेक्स्ट, भारी मशीनें। देखिए सारा का सारा जितना भी माजरा है ना, ये सब का सब वेट के आसपास घूम रहा है, वेट और पवित्रता दोनों के आसपास घूम रहा है। साउथ में और वेस्ट में भारी मशीनें रखी है, कोई भी इंडस्ट्री लगाते हैं आप, कितनी भारी मशीनें हैं आजकल, CNC machine use करते हैं, बहुत सारी ऑटोमेटिक मशीनें होती हैं, कई बार पावर प्रेस होती है, स्पॉटिंग होती है, बहुत कुछ होती है, वो सब के सब रखिए साउथ वेस्ट में। यहाँ भी साउथ वेस्ट दक्षिण पश्चिम को कहते हैं, नैऋत्य कोण के अंदर मशीनें बहुत कंफर्टेबल फील करती है, क्योंकि हमारी जो भूमि है वो दक्षिण पश्चिम से पूरब उत्तर की तरफ जा रही है। यही है इसका एक क्रक्स। भारी मशीनें कभी भी उत्तर और पूरब मत लगाना। पूरब उत्तर में लगाई हुई जो मशीनें होती हैं हमें बहुत बार हटा के साउथ और वेस्ट में करनी पड़ती है। दक्षिण पश्चिम में पूरब उत्तर के अंदर जो है आमतौर पर जो भारी मशीनें होती है मालिक को कंगाल बना देती हैं, दिवालिया बना देती हैं, बिल्कुल फैक्ट्री को बंद कर देती हैं। ये देखिए यहाँ पर भी बिल्कुल सेम फार्मूला, बिल्कुल मुश्किल नहीं, समझिए, थोड़ा सा ध्यान दें और बहुत आसान आपके लिए होता जा रहा है वास्तुशास्त्र। इसी तरह से बॉस का, किसी भी इंडस्ट्री में फैक्ट्री में मशीनें तो भारी होती हैं, स्टोर भारी होता है, रिकॉर्ड्स भारी होते हैं, बहुत कुछ भारी होता है, लेकिन सबसे भारी चीज़ किसी भी इंडस्ट्री में, मैं फिर से रिपीट करता हूं, किसी भी इंडस्ट्री में, किसी फैक्ट्री में, किसी भी ऑफिस के अंदर सबसे भारी चीज़ होती है कंपनी का मालिक, चेयरमैन, डायरेक्टर, CMD, boss जिसको बोलते हैं हम। कंपनी का जो मालिक है उसके लिए सबसे अच्छा है साउथ वेस्ट। यहाँ पर बैठ के जो कमांड करेगा सबको अपने कंट्रोल में रखेगा। अगर आपने कोई जूनियर एम्प्लॉय यहाँ बिठा दिया साउथ वेस्ट में, दक्षिण पश्चिम में, तो वो सबके ऊपर हावी हो जाएगा, कुछ नहीं करने देगा किसी को, अपनी मनमानी चलाएगा। तो मालिक को हमेशा बैठना चाहिए साउथ वेस्ट में, ज़्यादा अच्छी दिशा होती है। फेस उनका रहे नॉर्थ में, उत्तर दिशा में फेस करें, क्योंकि उसने पैसा कमाना है।
नहीं हो पाएगा तो उसके बाद ईस्ट में भी फेस कर सकता है, बिल्कुल सेम पोजीशन बनती है। नॉर्थ ईस्ट में फेस करेगा, साउथ वेस्ट में बैठेगा, मालिक है वहाँ का, चेयरमैन डायरेक्टर जो भी इनके मालिक हैं उनके लिए बहुत कंफर्टेबल है। सक्सेस का, कामयाबी का, इंडस्ट्रियल कामयाबी का एक फार्मूला इसमें छुपा हुआ है, एक सीक्रेट छुपा हुआ है। जो इसका उल्टा करते हैं उसके बाद जब उनको पता चलता है वास्तु कोई चीज़ होती है, आखिर घूम फिर के वहाँ पर आते हैं। और वैसे मैं भी कहता हूँ, सुबह का भूला अगर शाम को घर वापस आ गया तो भूला नहीं है। आगे चलते हैं। इसके बाद ये टॉयलेट के बारे में, कोई भी टॉयलेट, वॉशरूम्स को बोलते हैं, जहां पर कि लैट्रिन की सीट लगी होती है, हमारे पहले इसको शौचालय बोला करते थे। ये कभी भी एंटायर ईस्ट में, एंटायर नॉर्थ में, पूरे उत्तर में, पूरे नॉर्थ, पूरे ईस्ट में, पूरे नॉर्थ में नहीं होना चाहिए, पूरब में, उत्तर में। देखिए कहाँ होना चाहिए, एंटायर नॉर्थ वेस्ट है, वेस्ट का मिडल सबसे अच्छा। ये जो मैंने टिक लगाया ना, इसका जो साइज है ना, ये बता रहा है, साइज और डेंसिटी बता रहा है कि कितना अच्छा है। साउथ के मिडल में भी, दक्षिण के मिडल में भी टॉयलेट बन जाते हैं आसानी से। बिल्कुल वही फार्मूला आप नीचे देख रहे हैं। यहाँ भी हमने जो टॉयलेट बना रखा है वेस्ट के मिडल में है, नॉर्थ वेस्ट में, उसके बाद में साउथ के मिडल में भी कंफर्टेबल होता है। ये साउथ के मिडल वाला ध्यान से समझ लेना, क्योंकि ये बहुत बार आपको पता नहीं चलता। वास्तु कंसल्टेंट आपको लटका के छोड़ देते हैं, उसके बाद ऐसा बनाओ ऐसे बनाओ, नहीं बनता तो क्या करें। इसके भी बहुत सारे और तरीके होते हैं, इसमें डिटेल में भी बात करूंगा मैं, हर फैक्टर के बारे में डिटेल में बात करूंगा। इसके बाद आते हैं सेप्टिक टैंक। सेप्टिक टैंक जो बनता है आपका, जिसके अंदर के गंदा पानी जाता है टॉयलेट का, शौचालय का, वो जो है वो हमेशा होना चाहिए उत्तर पश्चिम में। उत्तर पश्चिम में थोड़ा सा पश्चिम के पास तक पहुंच सकता है, ज़्यादा पश्चिम में ना लाएं। उसके बाद एक जगह बनती है साउथ ईस्ट और ईस्ट के बीच में, ना तो ईस्ट है ना साउथ ईस्ट है, दोनों के बीच में आप देख रहे हैं हरे रंग का मैंने एक टिक लगाया हुआ है। ये भी एक पॉइंट बनता है सेप्टिक टैंक के लिए, जहां पर कि गंदा पानी हमारे टॉयलेट का आके भरा जाता है। इसी तरह से अगर प्लॉट घुमा हुआ है, बिल्कुल वही फार्मूला यहाँ पर आता है, सेम फार्मूला। नॉर्थ वेस्ट में बहुत कंफर्टेबल, वेस्ट तक चल जाता है, वेस्ट बुरा नहीं होता लेकिन चल जाता है। उसके बाद में साउथ ईस्ट, ये हमारा बनता है साउथ ईस्ट। ये जगह आप देख रहे हैं, ये हमारा बन जाएगा साउथ ईस्ट, दक्षिण पूरब बन जाएगा। ये दक्षिण पूरब और पूरब दोनों के बीच में ये जगह हमारे लिए कंफर्टेबल बन जाती है सेप्टिक टैंक के लिए। इसके बाद आगे चलते हैं, ये आ जाता है हमारे अंडरग्राउंड वाटर टैंक, जमीन के अंदर पानी का टैंक बनाते हैं। सबसे अच्छी दिशा ईशान को नॉर्थ और ईस्ट होती है, लेकिन ईशान कोण में देखिए ध्यान से, ये बात नोट करने की है कि ईशान कोण में मैंने क्रॉस किया हुआ, इसका मतलब एक लाइन जो है, एक इमेजिनरी लाइन होती है जिसको हम डायगोनल कहते हैं, विकर्ण भी बोलते हैं हिंदी के अंदर। वो ईशान कोण को नैऋत्य कोण से अगर मिलाती है, उसके ऊपर कोई भी टैंक पानी का अंडरग्राउंड नहीं होना चाहिए। इसके बाद बाकी सब दिशाएं देखिए कितनी कंफर्टेबल है, और साउथ वेस्ट है पूरा साउथ और पूरा का पूरा नॉर्थ वेस्ट। अंडरग्राउंड टैंक के लिए, रेन वाटर हार्वेस्टिंग के लिए, किसी भी ऐसी बोरिंग के लिए अच्छा नहीं होता। और घूमे दिशा के अंदर वही फार्मूला यहाँ पर हमने लगाया। ग्रीन कलर जो है हमारा एंटायर उत्तर, एंटायर हमारा पूरब, ये पूरा का पूरा और उत्तर और पूरब ये कंफर्टेबल, लेकिन सेंटर में नॉर्थ ईस्ट में जैसे वहाँ क्रॉस लगाया था बिल्कुल वैसे हमने यहाँ पर ये भी क्रॉस लगाया हुआ है, आप देख रहे हैं।
इसके बाद आगे चलते हैं। स्टडी रूम, बच्चों का अध्ययन कक्ष कहाँ होना चाहिए? सबसे अच्छी दिशा होती है एंटायर नॉर्थ, एंटायर ईस्ट, लेकिन साउथ ईस्ट में स्टडी नहीं हो सकती। साउथ वेस्ट में तो बिल्कुल भी नहीं होती, दक्षिण पश्चिम में बिल्कुल नहीं होती, दक्षिण में भी ना हो। ज़्यादा अच्छा है कि आप उत्तर में और पूरब में, और ये पश्चिम दिशा भी बनती है, पश्चिम में भी उत्तर पश्चिम में भी बच्चों के पढ़ने का एक कमरा बनाएं, बहुत अच्छा रहेगा कामयाबी के लिए, आगे बढ़ने के लिए, तरक्की करने के लिए, और क्लास में उनको अच्छे मार्क्स मिलाएँ, टेंशन उनको ना हो, जो पढ़ते हैं उसका उनको फ़ायदा मिले। इसी तरह से जब दिशा घूम जाती है, वही फार्मूला यहाँ पर भी आता है, पूरब में आता है, उत्तर में है, यह है, लेकिन नॉर्थ ईस्ट के अंदर, पूरब उत्तर के अंदर वो टेबल ना डालें जो बच्चों की स्टडी की बहुत भारी टेबल अगर आपने बनाई है। आगे चलते हैं। अध्ययन के बाद बच्चों का कमरा, रहने का कमरा, बच्चे कहाँ पे रहें? कभी भी दक्षिण पश्चिम में, नैऋत्य कोण में, साउथ वेस्ट में, साउथ में, दक्षिण में और साउथ ईस्ट में, जिसको अग्निकोण कहते हैं, ये देखिए लगभग ये मान के चलिए कि इसका जो है ये आधा जो एरिया है वो पूरा का पूरा बच्चों के लिए कंफर्टेबल नहीं है, ये पूरा का पूरा अच्छा नहीं है। और ऊपर का जितना एरिया देख रहे हैं आप, ये सब का सब हमने इसको टिक मार्क किया हुआ है, बिल्कुल ठीक है। बिल्कुल वही फार्मूला जो हमने ऊपर लिया था वही फार्मूला यहाँ पर भी है। ये देखिए इसमें जो है ये पूरा का पूरा entire east, entire north, entire north east comfortable, north west भी कंफर्टेबल, वेस्ट भी बहुत अच्छा बनता है। तो ये बच्चों के रहने के लिए बहुत अच्छी दिशा बनती है। अब देखिए इस वीडियो में मैंने आपको बहुत कुछ भरपूर ज्ञान दिया। मुझे लगता है कि अगर आप नया मकान बना रहे हैं, फैक्ट्री बना रहे हैं, इंडस्ट्री बना रहे हैं, ऑफिस बना रहे हैं, तो उसमें जो है आपको इसका बहुत बड़ा लाभ मिलेगा। और जो बातें आपके माइंड में आई थी, मुझे लगता है 100% नहीं तो 99% तो इसमें मैंने कवर कर ली हैं। आगे मेरे वीडियो बनेंगे, इन सब के जो बारीकियां होती हैं, इनके जितने पहलू होते हैं बाकी, उस पर भी चर्चा करूंगा, आगे वीडियोस बनाऊंगा नेक्स्ट। पहले भी बहुत बनाई है मैंने, आगे भी बनाऊंगा मैं। साथियों, मैं आपको बताता हूँ, आप सुनते हैं, समझते हैं, ये मेरा सौभाग्य है। आप सोचते हैं आपका सौभाग्य है, मुझसे कमेंट करते हैं कि सर बड़ी अच्छी किस्मत है, हमें आप मिल गए डॉक्टर आनंद भारद्वाज, घुमाते नहीं, वहम नहीं डालते, कहीं अंधविश्वास नहीं फैलाते। और वो कहते हैं सर हमारी बहुत अच्छी किस्मत है, लेकिन मैं मानता हूँ मेरा भाग्य है, मुझे आप जैसे अच्छे समझने वाले और सुलझे हुए लोग मिले जो मेरे सब्सक्राइबर। अगर आपने मेरे इस वीडियो को पहली बार देखा था तो सब्सक्राइब करना मत भूलना, अभी कर लेना। और अगर इसको आप जो है लाइक करते हैं तो इसको लाइक ज़रूर कर देना, साथ में शेयर भी कर देना अपने सोशल मीडिया पर। अगला वीडियो लेकर फिर आपके सामने आऊँगा, इसी तरह के वीडियो बनाता हूँ, बहुत जानदार, बहुत शानदार और पूरे कॉन्फिडेंस से। अगले वीडियो में फिर से आपसे मुलाकात करूँगा, तब तक देखते रहिए मेरे वीडियोस और आगे बढ़ते रहिए।